नमस्कार दोस्तों, welcome to home plan for you. आज हम जो PLAN डिस्कस करेंगे उसका साइज है 22 feet into 45 feet, यानी कि 990 Square feet. ये 1000 Square feet का आसपास ही होगा, जो कि इसमें हो जाएगा आपका, जो कि क्लाइंट का रिक्वायरमेंट है वो है आपका three BHK, three BHK and इसका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट है आपका ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड, यानी कि 12.5 Lakhs. ये इसका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट है। इस PLAN में जो आपको मिल जाता है, यहाँ पर मिल जाता है आपको एक प्रोच और यहाँ पर मिल जाता है आपका एक Bedroom. ये है आपका मेन गेट, ये है आपका एक डाइनिंग कम लिविंग स्पेस, ये आपका Stair केस। यहाँ पर मिल जाता है आपको एक किचन, और जो कि किचन के पास में आपको यहाँ पर डाइनिंग स्पेस हो जाएगा। और यहाँ पर मिल जाता है एक common टॉयलेट, और ये है आपका Master Bedroom और इसका अटैच टॉयलेट। ये Master Bedroom भी बुक कर सकते हैं, हम जस्ट Bedroom लिखे हैं, आप Master Bedroom देने से अच्छा हो जाएगा। और यहाँ पर हो जाएगा आपका एक तीसरा Bedroom. ऐसे आपका 22 feet और ऐसे इसका लेंथ है आपका 45 feet. रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि मैं आगे इसका इंटीरियर, इसका डिटेल साइज और इसका डिटेल एस्टिमेट आपको समझाऊंगा, आपको सब कुछ पता चल जाएगा, कुछ भी डाउट नहीं रहेगा दोस्तों। और कुछ डाउट रहेगा तो कमेंट जरूर कर देना इस वीडियो के नीचे, मैं आपको समझा दूंगा। प्लीज़ दोस्तों कमेंट ज़रूर करना इफ़ डाउट आएगा तो। और प्लीज़ दोस्तों मुझे ज़रूर सपोर्ट देना, चैनल को Subscribe करना। आप बिल्कुल Subscribe नहीं कर रहे हैं, आप देख सकते हैं सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे हैं। प्लीज़ दोस्तों शेयर ज़रूर करना। ये आपका आज का जो हम PLAN डिस्कस करेंगे उसका फुल व्यू है। अभी हम देखेंगे आज का जो थ्री BHK का house plan है उसका इंटीरियर। ये आपका अप्रोच, यहाँ पर आप बाइक पार्क कर सकते हैं और यहाँ पर ओपन स्पेस हो जाएगा, आप कुछ भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पर जो आपका पहला Bedroom मिल जाता है, पहला Bedroom पर हम इसी कॉर्नर पे दिए आपका मिरर यूनिट और यहाँ पर है आपका एक बेड और इस, इस तरह हो जाएगा जो कि डोर के सामने हो जाएगा आपका एक वेडड्रॉप। दोस्तों ये है आपका गेट जो कि डोर का है, ये है आपका मेन गेट। मेन गेट के सामने में आपको डाइनिंग कम लिविंग स्पेस मिल जाता है। आप यहीं से एक हम थ्री सीटर का एक सोफ़ा डाले हैं, आप ऐसे भी डाल सकते हैं कुछ भी स्टाइल का। यहाँ पर एक सोफ़ा हो जाएगा और यहाँ पर आप एक टीवी यूनिट भी दे सकते हैं, आपकी मर्जी। और जो आपका Stair है, Stair का ऑफ ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो के आप यहाँ पर लैंडिंग कर देंगे। यहाँ पर Stair के नीचे यहाँ पर आपको स्पेस भी मिल जाएगा, कुछ भी यूज कर सकते हैं इसके नीचे। और जो कि आपका डाइनिंग स्पेस यहाँ पर हो जाता है, हम यहाँ पर सिक्स सीटर का एक डाइनिंग टेबल दिए हैं जो कि किचन के पास में ही हो जाए आपका डाइनिंग टेबल। और किचन का ये आपका स्लैब, स्लैब के ऊपर हम दिए आपका स्टोव और इसी कॉर्नर पे दिए आपका एक सिंक और इसी कॉर्नर पे फ्रिज रखे हैं। आप यहाँ पर फ्रिज रखने के लिए हम स्पेस छोड़े भी हैं जो कि स्लैब नहीं दिए हैं दोस्तों। जो आपको इस पर एक common टॉयलेट मिल जाता है, common टॉयलेट पर हम यहाँ पर दिए आपका एक वॉश बेसिन और यहाँ पर दिए हैं आपका एक शावर दोस्तों। और यहाँ पर एक वॉश बेसिन दिए हैं जो कि आपका ये आउटर पर्पज़ के लिए हो जाएगा, जो कि डाइनिंग पर्पज़ के लिए हो जाएगा। और यहाँ पर एक आप कमोड भी दे सकते हैं आपके हिसाब से। जो आपका यहाँ पर मास्टर Bedroom एक मिल जाता है। मास्टर Bedroom पर हम इसी वॉल पर जो कि आउटर वॉल पर हम दिए आपका एक बेड और डोर के सामने हम यहाँ पर दिए हुए ड्रॉप और यहाँ पर दिए हैं जो कि टॉयलेट के पास में हो जाएगा आपका एक मिरर यूनिट, जो कि अच्छा लगेगा दोस्तों और अच्छा भी हो जाता है। और जो इसका अटैच टॉयलेट है आउटर वॉल पर हम यहाँ पर दिए हैं कमर और डोर का राइट साइड पे हम यहाँ पर दिए हैं आपका एक शावर और इसी कॉर्नर पे दिए आपका एक वॉश बेसिन। यहाँ पर एक कमर जरूर दीजिएगा दोस्तों। और जो तीसरा Bedroom है, तीसरा Bedroom पर हम डोर के सामने हम यहाँ पर दिए आपका एक वेडड्रॉफ और इसी आउटर वॉल पर हम दिए आपका एक बेड और इसी कॉर्नर पे दिए आपका एक मिरर यूनिट दोस्तों। प्लीज़ दोस्तों चैनल को Subscribe करें। मैं इसी चैनल पे आपकी कमेंट की साइज़ के हिसाब से वीडियो अपलोड करता हूँ। bell icon को प्रेस कर दे क्योंकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर करके मुझे ज़रूर सपोर्ट दे। आप बिल्कुल शेयर नहीं कर रहे हैं दोस्तों, प्लीज़ दोस्तों ज़रूर सपोर्ट दे। मैं एनालिटिक में देखता हूँ कि मेरा जो 80% व्यू आता है वो नॉन सब्सक्राइबर से आता है दोस्तों, और जो फिफ्टीन, टेन या 15% वो सब्सक्राइबर से आता है और, और 5% जो आता है अदर पर्पज़ कहाँ कहाँ से आता है दोस्तों। प्लीज़ दोस्तों मुझे ज़रूर सपोर्ट दे, ये इसको रिवर्स कर दे। आप Subscribe करके 80% ज़रूर दिखेगा दोस्तों। प्लीज़ दोस्तों आप बिल्कुल सपोर्ट नहीं दे रहे हैं, सपोर्ट दीजिएगा। ये है आपका, ये आपका इंटीरियर का फुल व्यू। हम आगे इसका डिटेल साइज और इसका डिटेल एस्टिमेट देखेंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखें, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। अभी हम डिस्कस करेंगे आज का जो 22 इंटू फोर्टी फाइव फीट का House Plan है उसका डिटेल साइज। इस Plan में आपका यहाँ पर ओपन है और यहाँ पर आपका ओपन है और सब जगह आपका क्लोज है। जो इसमें आपको प्रोज मिल जाता है उसका लेंथ है आपका 10 feet 4 inch and width है आपका 7 फीट 8 इंच। जो ये मेन गेट है आपका 5 फीट का हो जाएगा। जो आपको पहला Bedroom मिल जाता है, पहला Bedroom का डोर है आपका 40 इंचेस का और जो Bedroom का लेंथ है आपका 11 फीट एंड विड्थ है आपका 10 फीट। जो इस Bedroom पर आपका वेंटिलेशन के लिए यहाँ पर एक विंडो है, ये आपका 3 फीट का हो जाएगा। जो आपको मेन गेट के सामने ही जो आपको डाइनिंग कम लिविंग स्पेस मिल जाता है उसका लेंथ है आपका यहीं से यहीं तक हो जाएगा आपका 13 feet 4 inch and width है आपका 9 फीट 6 इंच। जो आपको Stair केस मिल जाता है, Stair केस का स्पेस हो जाता है आपका 10 फीट यहीं से यहीं तक एंड विड्थ है आपका 9 फीट 2 इंच। जो Stair का राइजर है वो है आपका 7 इंचेस का और जो Stair का ट्रेड है वो आपका 10 इंचेस का हो जाएगा। Stair का आप ऐसे हो कि आप यहाँ पर लैंडिंग कर देंगे दोस्तों। Stair के नीचे यहाँ पर आपका स्पेस मिल जाएगा, आप कुछ भी यूज कर सकते हैं इसमें। जो आपको यहाँ पर किचन मिल जाता है, किचन का लेंथ है आपका 9 फीट एंड विड्थ है आपका 6 फीट 1 इंच। यहाँ पर जो आपका डोर है ये आपका 3 फीट का हो जाएगा। और जो किचन का स्लैब है ये जो आपका ये 25 इंचेस का स्लैब है और जो स्लैब है आपका फ्लोर लेवल से हाइट उसका है आपका 32 इंचेस। और जो ये विंडोज है आपका ये ओपन विंडोज हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 3 फीट का। तो आपको यहाँ पर एक common टॉयलेट मिल जाता है, उसका लेंथ है आपका six feet seven inch and width है आपका फोर फीट फोर इंच। यहाँ पर जो वेंटिलेशन के लिए दिए हैं आपका ये one feet one feet four inch हो जाएगा ये वेंटिलेशन, और ये जो डोर है ये आपका थर्टी टू इंचेस हो जाएगा। इसमें जो आपको दूसरा Bedroom मिल जाता है उसका लेंथ है आपका eleven feet eight inch and width है आपका टेन फीट। और जो यहाँ पर हम वेंटिलेशन के लिए विंडोज़ दिए हैं ये आपका थ्री फीट का हो जाएगा। ये जो विंडोज़ देंगे जहाँ पर आपका ओपन स्पेस होगा यहाँ पर ज़रूर विंडोज़ दीजिएगा दोस्तों वेंटिलेशन के लिए। और जो इसमें जो आपको अटैच टॉयलेट मिल जाता है उसका लेंथ है आपका six feet seven inch and width है आपका फोर फीट थ्री इंच। ये जो वेंटिलेशन है ये आपका सिक्सटीन इंचेस का हो जाएगा। यहाँ पर हम पार्टीशन वाल यूज किए हैं, ये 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 और ये, ये आपका फाइव इंचेस का हो जाएगा। और दूसरा वाल सब हो जाएगा आपका टेन इंचेस का आसपास हो जाएगा। एक्चुअली नाइन इंचेस होता है, हम टेन इंचेस दिए हैं क्योंकि मोटर को मिलाकर दिए हैं दोस्तों। ये जो डोर है आपका, ये आपका थर्टी टू इंचेस का हो जाएगा और ये डोर हो जाएगा आपका थ्री फीट का। जब आपको तीसरा Bedroom यहाँ पर मिल जाता है, तीसरा Bedroom का लेंथ है आपका eleven feet six inch and width है आपका nine feet six inch, eleven feet, ये एक्चुअली इलेवन फीट एट इंच है, ये इलेवन फीट एट इंच है और इसका जो लेंथ है आपका इलेवन फीट एट इंच हो जाएगा एंड इसका विड्थ हो जाएगा नाइन फीट सिक्स इंच दोस्तों। प्लीज़ चैनल को Subscribe करना ना भूले, अच्छा लगा तो लाइक करें और शेयर जरूर करें क्योंकि दूसरों को भी कुछ हेल्प हो जाए। कमेंट करके ये बताएं कि आपको कौन सा साइज का PLAN चाहिए और आपको PLAN कैसा लगा जरूर फीडबैक दीजिएगा दोस्तों। अच्छा लगा तो अच्छा, बुरा लगा तो बुरा, लेकिन ज़रूर फीडबैक दीजिएगा दोस्तों। और मुझे ज़रूर सपोर्ट देना शेयर करके। आप Subscribe ही नहीं करें प्लीज़ दोस्तों, ध्यान देना, Subscribe जरूर करना। ये आपका डिटेल साइज का फुल व्यू, हम आगे इसका डिटेल एस्टिमेट देखेंगे, वीडियो को एंड तक जरूर देखें। आज का जो थ्री BHK का house plan है उसका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट, इसमें जो आपका मटेरियल कॉस्ट हो जाएगा अप्रोक्सीमेटली वो हो जाएगा आपका eight lakh twelve thousand five hundred, labour charge हो जाएगा आपका three lakh twelve thousand five hundred, engineer charge और जो कॉन्ट्रैक्टर चार्ज हो जाता है वो हो जाता है आपका one lakh twenty five thousand. Please दोस्तों आपका चैनल HomePlan4u को जरूर Subscribe करें और यहाँ पर जो bell icon होगा यहाँ पर प्रेस कर दे। ये प्रेस कर देने से ये होगा कि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा दोस्तों। और वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए और आपका वैल्यूएबल कमेंट जरूर कीजिए दोस्तों, मेरा इंप्रूव करूँगा आपका कमेंट देखकर। प्लीज़ दोस्तों ज़रूर कमेंट कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कीजिए और मुझे ज़रूर सपोर्ट दे दोस्तों। और इसमें जो आपका सीमेंट कॉस्ट हो जाएगा वो हो जाएगा आपका one lakh thirty seven thousand five hundred, sand के लिए चार्ज हो जाएगा आपका फिफ्टी थाउजेंड, एग्रीगेट के लिए हो जाएगा आपका sixty two thousand five hundred, steel के लिए हो जाएगा आपका eighteen thousand sorry one lakh eighty seven thousand five hundred, bricks के लिए हो जाएगा आपका eighty seven thousand five hundred, tiles के लिए हो जाएगा आपका फिफ्टी थाउजेंड, प्लम्बिंग के लिए हो जाएगा आपका thirty seven thousand five hundred, इलेक्ट्रिकल के लिए हो जाएगा आपका thirty seven thousand five hundred. Sanitary purpose के लिए मटेरियल कॉस्ट हो जाएगा आपका thirty one thousand two hundred fifty. Door windows के लिए हो जाएगा आपका thirty seven thousand five hundred. Painting work के लिए हो जाएगा आपका fifty six thousand two hundred fifty और एक्स्ट्रा वर्क के लिए हो जाएगा आपका thirty seven thousand five hundred. ये आपका सेफ्टी पर्पज़ के लिए आप इससे ज़्यादा रखेगा दोस्तों, ये मटेरियल कॉस्ट के लिए। और टोटल मिलाकर आपका अप्रोक्सीमेटली एस्टिमेट हो जाता है आपका ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड। ये अप्रोक्सीमेट इसलिए है कि ये आपका लोकेशन के हिसाब से और आपका क्वालिटी के मटेरियल के हिसाब से ये डिपेंड करेगा, इसलिए ये अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट है दोस्तों। ये आपका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट का फुल व्यू। आज का जो प्लान है उसका पीडीएफ आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स के साथ लिंक दे दूंगा, आपको मिल जाएगा। मिलते हैं नए वीडियो पे। Thank you.